तस्वीरें आपको दिखाते हैं, purvanchal expressway पर प्रधानमंत्री पहुंच गए हैं।
जब हम भारतीय वायुसेना के ये लड़ाकू विमान देखते हैं जो रात दिन हमारी सुरक्षा के लिए सजग रहते हैं।
C-130J super Hercules विमान के जरिए प्रधानमंत्री यहां पर पहुंचे हैं। ये भारतीय वायुसेना का ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट और प्रधानमंत्री इसी विमान के जरिए purvanchal expressway पर लैंड कर रहे हैं।
पूर्वांचल एक्सप्रेसवे आत्मनिर्भर भारत के निर्माण से भी जुड़ रहा है और विपत्ति के समय, युद्ध के समय जब एयर स्टेशन को निशाना बनाते हैं दुश्मन, उस समय पूर्वांचल एक्सप्रेसवे की ये एयर स्ट्रिप हमारे भारतीय वायुसेना के लड़ाकू विमानों को लैंडिंग और टेक ऑफ के लिए सुविधा सुलभ कराएगी।
सुल्तानपुर में 3.2 किलोमीटर लंबी एक एयर स्ट्रिप बनकर तैयार है और इसी एयर स्ट्रिप पर अब से कुछ देर में आपको वायुसेना का एक एयर शो होता हुआ भी नजर आएगा।
और purvanchal expressway जो 9 जिलों से गुजरेगा, लखनऊ, बाराबंकी, अमेठी, सुल्तानपुर, अयोध्या, अंबेडकर नगर, आजमगढ़, मऊ और गाजीपुर, बिहार सीमा से 18 किलोमीटर पहले तक ये जुड़ेगा और बलिया लिंक एक्सप्रेसवे और गोरखपुर लिंक एक्सप्रेसवे से जुड़ जाने के बाद वास्तव में ये पूर्वांचल के विकास की जीवन रेखा ही नहीं बल्कि भाग्य रेखा बनेगा। ये purvanchal expressway वास्तव में नए उत्तर प्रदेश का आईना है। निवेश के द्वार खोलेगा, रोजगार के अवसर बढ़ाएगा, अर्थव्यवस्था को और मजबूत करेगा, समृद्धि की ओर उत्तर प्रदेश को ले जाएगा और आत्मनिर्भर उत्तर प्रदेश के निर्माण के साथ आत्मनिर्भर भारत के निर्माण में अपना महत्वपूर्ण योगदान देगा। एक बार जोरदार तालियां हो जाएं माननीय प्रधानमंत्री महोदय के नाम। एक बार जोरदार तालियां माननीय मुख्यमंत्री महोदय के नाम। एक बार जोरदार तालियां उत्तर प्रदेश के विकास के नाम। एक बार जोरदार तालियां purvanchal expressway के नाम। purvanchal expressway के निर्माण में जितने भी लोगों ने योगदान दिया, जरा एक बार जोरदार तालियां बजा दे। और एक बार जोरदार तालियां सुल्तानपुर की इस धरती और आप सबके लिए। और अब मैं माननीय श्री सूर्यभान सिंह जी से अनुरोध करूंगी कि सभा को संबोधित करने की कृपा करें।
purvanchal expressway पर लैंड करते हुए प्रधानमंत्री मोदी C-130J super Hercules विमान के जरिए प्रधानमंत्री की लैंडिंग हो रही है। 3.2 किलोमीटर लंबी एक एयर स्ट्रिप इस express way पर बनाई गई है। 340 किलोमीटर लंबा लखनऊ से गाजीपुर को जोड़ने वाला यह express way और उत्तर प्रदेश के विधानसभा चुनाव से ठीक पहले उत्तर प्रदेश को यह बड़ी सौगात मिलने जा रही है, जिसके लिए प्रधानमंत्री खुद यहां पर पहुंचे हैं और यह सुरक्षा का express way आप इसे कह सकते हैं।
तो ये लगातार हम आपको तस्वीरें दिखाएंगे और आपसे कुछ ही लम्हों के बाद
विशाल पांडे मेरे सहयोगी मेरे साथ जुड़े हुए हैं कार्यक्रम स्थल से। विशाल, हम तस्वीरें देख रहे हैं, प्रधानमंत्री पहुंच चुके हैं।
विशाल, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पूर्वांचल एक्सप्रेसवे पर पहुंच चुके हैं। यहां से सीधे जनसभा स्थल की तरफ प्रधानमंत्री मोदी जा रहे हैं, जहां पर purvanchal expressway का सबसे पहले उद्घाटन करेंगे और उसके बाद एक जनसभा को संबोधित करेंगे और फिर 45 मिनट का एयर शो होगा, जहां पर भारतीय वायुसेना की ताकत पूरा विश्व यहां से देखेगा। और खास तौर पर इस एक्सप्रेसवे पर जो 3.5 किलोमीटर लंबी एयर स्ट्रिप बनाई गई है, उसे भारतीय वायुसेना के मानकों पर तैयार किया गया है। प्रधानमंत्री मोदी मंच पर पहुंचने वाले हैं, उससे पहले मैं आपको तस्वीरें दिखा रहा हूं। सुबह 11 बजे से लगातार इस तरह की भीड़ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की जनसभा में पहुंच रही है और ये रास्ता, ये भीड़ कम नहीं हो रही है। इसी रफ्तार में लोग लगातार मंच की तरफ बढ़ते जा रहे हैं जनसभा स्थल पर, जहां प्रधानमंत्री मोदी को भाषण देना है। लगभग 1 लाख भीड़ का टारगेट यहां पर बीजेपी ने रखा है और भीड़ देखकर लगता है कि 1 लाख में बहुत है। दूर दूर से लोग, आप देखिए यहाँ पर बसें भी बहुत ज़्यादा एक्सप्रेसवे पर आपको खड़ी दिखाई देंगी। दूर दूर से लोग यहाँ इस रैली में शामिल होने के लिए पहुंचे हुए हैं इन बसों के माध्यम से। और इसके साथ ही साथ purvanchal expressway पर प्रधानमंत्री मोदी के उद्घाटन के बाद जब एयर शो होगा, उसे भी देखने की कोशिश में लोग यहां पर पहुंच रहे हैं। उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव से पहले आप ये कह सकते हैं कि भारतीय जनता पार्टी इसे मेगा शो के तौर पर पेश कर रही है, क्योंकि उनके सबसे बड़े चेहरे प्रधानमंत्री मोदी पूर्वांचल पहुंचे हैं, सुल्तानपुर पहुंचे हैं। तो यहां से पूर्वी यूपी की सभी सीटों के समीकरण को बीजेपी साधने की कोशिश कर रही है, क्योंकि पिछले कुछ दिनों में लगातार पूर्वांचल की लड़ाई बहुत तेज होती जा रही थी। एक तरफ बीजेपी तो दूसरी तरफ समाजवादी पार्टी, दोनों ही सड़क पर उतरे हुए दिखाई दे रहे थे। लेकिन अब अपनी चुनावी रफ्तार को बढ़ाने की कोशिश जरूर करेगी और इसीलिए इतनी भारी संख्या में भीड़ यहां पर आई है प्रधानमंत्री मोदी के इस कार्यक्रम में शामिल होने के लिए। बीजेपी ने कई जिलों से लोगों को इस कार्यक्रम में शामिल होने के लिए बुलाया था। सुल्तानपुर, अंबेडकर नगर, अमेठी, प्रतापगढ़, ayodhya, आसपास के जिलों से लोग भी इस कार्यक्रम में शामिल हो रहे हैं। और ये तस्वीरें आपको हम लगातार purvanchal expressway से ही दिखा रहे हैं। ये purvanchal expressway आज से शुरू हो जाएगा, जनता के लिए खोल दिया जाएगा। फिलहाल ट्रायल रन होगा, कोई टोल टैक्स अभी नहीं लगेगा आने वाले 1-2 महीनों तक। लेकिन इस purvanchal expressway जो कि 341 किलोमीटर लंबा बना है, इसको लेकर विशाल सियासत भी आप देख रहे हैं कल से काफी तेज हुई है। अखिलेश यादव, योगी आदित्यनाथ एक दूसरे के बारे में बोल रहे हैं। अखिलेश यादव इसको अपना काम बता रहे हैं, तो बीजेपी कह रही है कि ये 2018 में इसका शिलान्यास भी हुआ था और हम इसका उद्घाटन भी कर रहे हैं। लेकिन तस्वीरें हम आपको लगातार दिखा रहे हैं। सियासत अपनी जगह है, पर purvanchal expressway अब बनकर तैयार है। कुछ लोग हैं।
देखिए जय श्री राम के नारे। भैया क्या कहाँ से आए हैं आप?
हम सर कुड़वार, ब्लॉक कुड़वार से।
अच्छा, कुड़ेभार से आए हैं सुल्तानपुर में।
जी।
क्या कहना चाहेंगे, आपका express way बनकर तैयार है, मोदी जी उद्घाटन कर रहे हैं।
इसकी वजह से जो विकास हमारे क्षेत्र में हुआ है, बहुत बहुत उनको आभार हमारे लोगों का है, धन्यवाद है उनको, प्रणाम है।
हाँ हाँ,
ऐसे ही विकास करते रहेंगे, आगे हम लोग उनके साथ हैं।
तो देखिए इससे कह रहे हैं कि इस विकास से इनको फायदा। कहाँ से है भैया आप, क्या कहना चाहेंगे?
सुल्तानपुर से। हम कह रहे हैं इस जो है क्षेत्र में जो है चतुर्मुख विकास होगा जो इस क्षेत्र में मोदी योगी के तरह से। और इस समय जो है यहाँ जो है पिछड़ा जो है था, तो पिछड़ा होने की वजह से यहाँ विकास हुआ। अब यहाँ पर जो है ऊंचे स्तर से विकास होगा और इस जो है ग्राम सभा इस जो है क्षेत्र के लोगों के लिए एक जो है रोजगार का जो भी नई जो है मिला है।
रोजगार के अवसर आएंगे और पूर्वांचल एक्सप्रेसवे, क्योंकि अगर पूर्वी यूपी के कुछ जिले जैसे अगर हम गाजीपुर, बलिया, मऊ, आजमगढ़, इन जिलों की बात करें तो सीधी कनेक्टिविटी
विशाल, हम तस्वीरें देख रहे हैं। अब प्रधानमंत्री जो हैं वो सुपर हरक्यूलिस विमान से बाहर आ चुके हैं। purvanchal expressway पर सुल्तानपुर में 3.2 किलोमीटर लंबी जो एयर स्ट्रिप बनाई गई है, जहां पर लड़ाकू विमान टेक ऑफ कर सकते हैं, लैंड कर सकते हैं, उसी एयर स्ट्रिप पर purvanchal expressway पर सुपर हरक्यूलिस विमान के जरिए प्रधानमंत्री पहुंचे हैं और अब कार्यक्रम स्थल की ओर वो जा रहे हैं, मंच की ओर वो जा रहे हैं। बड़ी संख्या में लोग वहां पर पहले से मौजूद हैं जो प्रधानमंत्री की जनसभा में शामिल होने के लिए कई घंटों से यहां पर आ चुके हैं, इंतजार कर रहे हैं कि प्रधानमंत्री कब पहुंचेंगे, उनका संबोधन कब होगा। purvanchal expressway की सौगात उत्तर प्रदेश को, उत्तर प्रदेश के विधानसभा चुनाव से पहले ये एक बड़ी सौगात उत्तर प्रदेश के लिए। प्रधानमंत्री मोदी, तस्वीरें आप देख रहे हैं, सुल्तानपुर में express way का लोकार्पण करने के लिए पहुंच गए हैं। उनके साथ उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ भी मौजूद हैं, राज्यपाल भी मौजूद हैं। उत्तर प्रदेश बीजेपी के नेता बड़ी संख्या में यहां पर पहुंचे हुए हैं। सुपर हरक्यूलिस विमान से purvanchal expressway पर प्रधानमंत्री पहुंचे हैं घटनास्थल के। और साथ ही आप तस्वीर देख रहे हैं, तीसरा express way है ऐसा ये, जहां पर जो फाइटर प्लेन्स हैं वो टेक ऑफ या लैंड कर सकते हैं। इससे पहले आपने इस तरीके की तस्वीर यमुना express way पर, आगरा express way पर देखी और अब इसी तरह की तस्वीर आप purvanchal expressway पर भी देख रहे हैं। जिस तरह की चुनौती का सामना भारत करता है, एक तरफ चीन से, एक तरफ पाकिस्तान से, यानी कि टू फ्रंट वॉर की स्थिति में इस तरह के जो express way होते हैं, जहां एयर स्ट्रिप होती है, वो भारत के लिए सामरिक दृष्टि से बहुत ज्यादा अहम हो जाते हैं। एक बार फिर से रुख करते हैं कार्यक्रम स्थल का, जहां पर विशाल पांडे मेरे सहयोगी हैं। विशाल, प्रधानमंत्री विमान से बाहर आ चुके हैं, मंच की ओर वो चल पड़े हैं। कितनी देर में जनसभा की शुरुआत?
बिल्कुल विशाल, देखिए 5 मिनट बाद ये कार्यक्रम पूरी तरह से शुरू हो जाएगा। प्रधानमंत्री मोदी purvanchal expressway का उद्घाटन करेंगे, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का भाषण होगा, मोदी यहाँ से भाषण देंगे, क्योंकि पूर्वांचल से प्रधानमंत्री मोदी सांसद भी हैं वाराणसी से, वो भी पूर्वांचल का एक हिस्सा है और पूर्वांचल का विकास एक बड़ा चुनावी मुद्दा हर चुनाव में बनता रहा है। तो इस express way के जरिए पूर्वांचल के विकास के मुद्दे को भी बीजेपी साधने की कोशिश करेगी। और प्रधानमंत्री मोदी जहां से सांसद हैं वाराणसी से, अगर हम काशी से सड़कों के जाल को देखें तो वाराणसी से आजमगढ़, वाराणसी से गाजीपुर, वाराणसी से जौनपुर, वाराणसी से प्रयागराज, वाराणसी से सुल्तानपुर जहां पर हम खड़े हैं, सुल्तानपुर से लखनऊ, ये नेशनल हाईवे से जुड़ चुके हैं। और इसके साथ ही साथ अगर हम express way की बात करें तो गाजीपुर से लखनऊ, जिसमें गोरखपुर का भी लिंक express way दिया गया है, अयोध्या के लिए भी एक कट दिया गया है। और इस 341 किलोमीटर लंबे express way से 9 जिले तो जुड़ ही रहे हैं, लेकिन 9 जिलों के साथ साथ जो आसपास के जिले हैं जो इससे डायरेक्ट तो नहीं जुड़े हैं पर इनडायरेक्ट वहां के लोग इस express way का इस्तेमाल जरूर कर पाएंगे, जैसे प्रयागराज, बस्ती, इसके साथ ही साथ रायबरेली, अमेठी, ये सब जो जिले हैं इसके लोगों को भी इस express way का फायदा जरूर मिलेगा। और प्रधानमंत्री मोदी लखनऊ से जो पूर्वी यूपी का हिस्सा शुरू होता है उसके लिए एक ये बड़ा प्रोजेक्ट माना जा रहा है। पूर्वांचल का पिछड़ापन, पूर्वांचल का विकास, ये हर चुनाव में एक अहम मुद्दा रहा है, लेकिन इस चुनाव में purvanchal expressway से इस इलाके की क्या तस्वीर बदल जाएगी यह एक देखने वाली बात होगी। लेकिन अगर हम इस express way को एक मानक माने विकास का, तो इस express way से सीधे जो गाजीपुर है, यूपी का अंतिम जिला आता है, वहां से 18 किलोमीटर बाद बिहार की सीमा शुरू हो जाती है, वहां तक ये express way पहुंच चुका है। यानी अब आप गाजीपुर से सीधे नोएडा तक जा सकते हैं। 3 express way जो यूपी के प्रमुख हैं, purvanchal expressway 3 किलोमीटर लंबा, लखनऊ से आगरा express way 302 किलोमीटर लंबा और आगरा से नोएडा 165 किलोमीटर लंबा यमुना express way. ये जो लगभग 800 किलोमीटर से ज्यादा express way की चेन उत्तर प्रदेश में एक साथ बनकर तैयार हुई है, इससे समय काफी कम लगेगा, भारी वाहनों को शहर में प्रवेश करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। इसके अलावा टाइमिंग बहुत कम होगी और ईंधन का भी बचत होगा। और ये जो बड़े शहर इनसे जुड़े हैं, इनके किनारे मंडियां बनाने का भी प्रावधान है। इसके साथ ही साथ यहाँ पर औद्योगिक गलियारे लगाने का भी प्रस्ताव है express way के किनारे। तो पूर्वांचल के साथ साथ पूरे यूपी की, यानी पूरब से पश्चिम तक जो यूपी एक लेन में जुड़ रहा है, उससे उत्तर प्रदेश की स्थिति बदल सकती है और purvanchal expressway इसके लिए एक बड़ा मील का पत्थर जरूर साबित होगा। जो तस्वीरें इस वक्त हम देख पा रहे हैं, प्रधानमंत्री मोदी मंच की तरफ बढ़ते हुए आगे बढ़ रहे हैं। सबसे पहले मंच की तरफ जाने से पहले वो एक प्रदर्शनी भी देखेंगे प्रधानमंत्री मोदी, जो कि इस purvanchal expressway के बारे में लगाई गई है। उन्हें पूरी जानकारी दी जाएगी कि इसमें 13 इंटरचेंज बनाए गए हैं, 2 जगह पर टोल प्लाजा हैं और इसके साथ ही साथ जो 13 इंटरचेंज बनाए गए हैं यानी 13 कट हैं और 3.2 किलोमीटर लंबी एयर स्ट्रिप यहां पर बनाई गई है। एयर स्ट्रिप के दोनों तरफ 12-12 मीटर की सर्विस लेन दी गई है और उस सर्विस लेन का इस्तेमाल किसी भी आपात स्थिति में होगा। जब भारतीय वायुसेना के विमान यहां पर उतरेंगे तो भी इस एक्सप्रेसवे का ट्रैफिक नहीं रुकेगा, उस सर्विस लेन का इस्तेमाल किया जा सकेगा। आप जब लखनऊ से आगे बढ़ते हैं, इस एक्सप्रेसवे पर 80 किलोमीटर पर आते हैं तो अयोध्या के लिए भी एक कट दिया गया है, जहां से 1 घंटे में प्रभु श्री राम की नगरी अयोध्या पहुंचा जा सकता है। इसके अलावा लखनऊ से आजमगढ़ तक 2.5 घंटे में आप पहुंच सकते हैं। आजमगढ़ से वाराणसी का नेशनल हाईवे जुड़ा है जो कि बनारस पहुंचा जा सकता है। इसके अलावा जब आप आगे बढ़ते हैं तो 280 किलोमीटर के आसपास मऊ का कट है जो कि मऊ गोरखपुर नेशनल हाईवे को जोड़ता है। यानी कनेक्टिविटी को लेकर काफी काम पूर्वांचल में फिलहाल दिखाई दे रहा है। अगर आप लखनऊ को एक केंद्र मानकर देखेंगे तो लखनऊ से गोरखपुर तक नेशनल हाईवे पहले ही बना हुआ था। गोरखपुर से वाराणसी का नेशनल हाईवे फिलहाल बन रहा है और वाराणसी से, जैसा कि मैंने पहले बताया था, क्योंकि वहां से प्रधानमंत्री मोदी खुद सांसद हैं तो उन्होंने नेशनल हाईवे पर ज्यादा जोर दिया था। वाराणसी से आजमगढ़ लगभग 80 किलोमीटर का नेशनल हाईवे बन रहा है, काफी हिस्सा उसका बनकर तैयार हो चुका है। वाराणसी से गाजीपुर 65 किलोमीटर का नेशनल हाईवे बनकर तैयार है। वाराणसी से जौनपुर 55 किलोमीटर का नेशनल हाईवे बनकर तैयार है। इसके साथ ही साथ वाराणसी से हंडिया जो कि प्रयागराज का नेशनल हाईवे है वो 6 लेन बनकर तैयार हो चुका है। वाराणसी में 2 बड़े रिंग रोड के प्रोजेक्ट का भी उद्घाटन प्रधानमंत्री मोदी कर चुके हैं। तीसरे रिंग रोड का काम चल रहा है। यानी पूर्वांचल जहां से प्रधानमंत्री मोदी सांसद हैं उसके विकास को लेकर एक रोड मैप जरूर यहां पर तैयार किया गया है। और अगर इसके सियासी पहलू को आप समझेंगे विशाल, तो 156 विधानसभा सीटें हैं, 29 लोकसभा सीटें पूर्वांचल में आती हैं। बीजेपी 2014 से यहां पर अच्छा प्रदर्शन करती आई है। 2014 के लोकसभा चुनाव में मुलायम सिंह यादव आजमगढ़ से सिर्फ लोकसभा का चुनाव जीत पाए थे। उसके अलावा पूर्वांचल के आसपास के जिलों में बीजेपी की जीत हुई थी। 2017 के विधानसभा चुनाव में पूर्वांचल की 156 विधानसभा सीटों में से बीजेपी अपने सहयोगी दलों के साथ 118 विधानसभा सीटें जीत कर आई थी, जिसमें 106 सीटें बीजेपी जीती थी और 8 सीटें अपना दल के पास गई थी, 4 सीटें सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी के पास गई थी। 2019 के लोकसभा चुनाव में थोड़ा समीकरण पूर्वांचल में बीजेपी के लिए चैलेंजिंग जरूर था। सपा बसपा का गठबंधन था, सपा बसपा के गठबंधन में 7 सीटें वो लोग यहां से जीते और 22 सीटों पर बीजेपी की जीत हुई थी, माफ कीजिएगा 21 सीटों पर बीजेपी की जीत हुई थी और एक सीट पर कांग्रेस की जीत हुई थी रायबरेली लोकसभा सीट से। तो 19 में थोड़ा परिवर्तन पूर्वांचल में दिखाई दिया था और अब जब 22 का विधानसभा चुनाव नजदीक आया है तो पूर्वांचल में सियासी समीकरण बदल रहे हैं। समाजवादी पार्टी जातीय समीकरण को फिट करने में जुटी हुई है। ओम प्रकाश राजभर के साथ गठबंधन किया है, संजय चौहान की जनवादी पार्टी से गठबंधन किया है, महान दल के साथ गठबंधन किया है। तो जो ओबीसी वर्ग पर सपा ने फोकस बढ़ाया और पूर्वांचल में एक ब्राह्मण मतदाता जो कि कथित तौर पर बीच बीच में खबरें आती रहती थी कि बीजेपी से नाराजगी की खबरें सामने आ रही थी। इन सब के बीच बीजेपी ने पूर्वांचल पर अपना फोकस बढ़ाया। इसीलिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, गृह मंत्री अमित शाह, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, इन लोगों ने पूर्वांचल में अपने दौरे काफी तेज कर दिए, एक के बाद एक। चाहे सिद्धार्थनगर जाना हो प्रधानमंत्री मोदी को, कुशीनगर इंटरनेशनल एयरपोर्ट का उद्घाटन करना हो, वाराणसी में रिंग रोड का उद्घाटन करना हो, या फिर गृह मंत्री अमित शाह का आजमगढ़ दौरा हो, बस्ती का दौरा हो, तो पूर्वांचल पर फोकस इसलिए बढ़ा हुआ है इस वक्त बीजेपी और सपा का, क्योंकि इस बार पूर्वांचल की लड़ाई काफी टक्कर की होनी है, काफी कांटे की लड़ाई पूर्वांचल में है। इसलिए दोनों ही दल अपनी अपनी प्रतिष्ठा यहां पर पूर्वांचल में लगा रहे हैं। और इसकी तस्वीरें हमने कुछ दिन पहले भी देखी थी, जब गृह मंत्री अमित शाह अखिलेश यादव के गढ़ आजमगढ़ में थे तो अखिलेश यादव योगी आदित्यनाथ के गढ़ गोरखपुर में रथ यात्रा निकाल रहे थे। यानी वार प्रहार में कोई पार्टी पीछे नहीं रहना चाहती है और इन्हीं सब के बीच अब ये purvanchal expressway बीजेपी के लिए एक अहम एजेंडा जरूर बनेगा, एक बड़ा मुद्दा बनेगा। जब उत्तर प्रदेश के विधानसभा चुनाव की घोषणा होगी, बीजेपी चुनाव में जाएगी, इसे अपने एक बड़े डेवलपमेंट प्रोजेक्ट के तौर पर बीजेपी पेश करेगी, ताकि पूर्वांचल में जो समीकरण है, जातिगत समीकरण, उनका मुकाबला ये purvanchal expressway के जरिए करने की कोशिश बीजेपी जरूर करेगी। विशाल।
बिल्कुल, एक बार फिर से तस्वीर आपको दिखाते हैं। प्रधानमंत्री यहां पर पहुंच चुके हैं। अब से कुछ देर में purvanchal expressway का उद्घाटन होने जा रहा है। 340 किलोमीटर लंबा यह express way लखनऊ को गाजीपुर से जोड़ने वाला सुपर हरक्यूलिस C-130J से प्रधानमंत्री ने इस express way पर लैंडिंग की, यह दिखाने के लिए कि यह express way इमरजेंसी की स्थिति में, युद्ध की स्थिति में वायुसेना के विमानों के लिए, फाइटर जेट्स के लिए लैंडिंग के लिए, टेक ऑफ के लिए काम में आ सकता है। भारत के लिए सामरिक दृष्टि से बेहद महत्वपूर्ण हो जाता है। और उत्तर प्रदेश में ऐसा तीसरा express way है जहां पर फाइटर एयरक्राफ्ट लैंड कर सकते हैं, टेक ऑफ कर सकते हैं। इसी तरह की तस्वीरें आपने पहले यमुना express way पर देखी, आगरा लखनऊ express way पर देखी और अब purvanchal expressway पर। जिस तरह की चुनौती का सामना भारत करता है, एक तरफ चीन एक तरफ पाकिस्तान, यानी कि टू फ्रंट वॉर की स्थिति में इस तरह के express way जो वायुसेना के काम में आ सकते हैं वो बेहद महत्वपूर्ण हो जाते हैं। और प्रधानमंत्री ने सुपर हरक्यूलिस के जरिए यहां पर लैंड कर इसकी क्षमता क्या है और ये किस काम आ सकता है, इसका महत्व क्या है, ये साबित कर दिया है। प्रधानमंत्री जनसभा को संबोधित करेंगे और उसके बाद 45 मिनट का एक एयर शो यहां पर होगा और इस एयर शो में आपको जैगवार नजर आएगा, सुखोई नजर आएगा और AN-32 जैसे एयरक्राफ्ट यहां पर टच एंड गो परफॉर्म करते हुए आपको देखेंगे। इस एयर शो के अलावा भी अगर उत्तर प्रदेश के विकास को रफ्तार देने के लिहाज से अगर आप देखें तो ये express way काफी ज्यादा अहम हो जाता है। और एक तरीके से ग्रेटर नोएडा से लेकर के गाजीपुर तक आप कनेक्ट हो गए। आप इसे मान लीजिए 3 express way, और अगर इन 3 express way को जोड़ दें तो ग्रेटर नोएडा, नोएडा ग्रेटर नोएडा से लेकर गाजीपुर तक का इलाका जो है वो कनेक्ट हो जाता है।
कुछ वर्षों में खासतौर से अगर उत्तर प्रदेश की बात की जाए, हर एक क्षेत्र की डिफेंस कॉरिडोर।
एक बार फिर तस्वीरें देखिए प्रधानमंत्री की। मंच की तरफ आगे बढ़ते हुए बड़ी संख्या में लोग यहां पर पहले से प्रधानमंत्री का इंतजार कर रहे हैं। इस express way को आप हिंदुस्तान का पराक्रम पथ कह सकते हैं।
लेकिन क्या उत्तर प्रदेश के चुनाव के लिए यह जीत का हाईवे भी साबित होगा? क्या हाईवे से पूर्वांचल विजयश्री का रास्ता निकलेगा? यह एक बड़ा सवाल है। लेकिन राजनीति से इतर विकास की अगर बात करें, इंफ्रास्ट्रक्चर की अगर बात करें, तो मील का पत्थर साबित होगा ये एक्सप्रेसवे। आपसे कुछ देर पहले अवनीश अवस्थी से भी हमने बात की और उन्होंने बताया कि किस तरीके से कोविड की सेकेंड वेव के दौरान भी जब हर तरफ लॉकडाउन था उस वक्त भी काम रुका नहीं। 36 महीने में ये एक्सप्रेसवे बनकर तैयार हो गया। 340 किलोमीटर लंबा एक्सप्रेसवे, 22,500 करोड़ की लागत। और एक बार फिर वो तस्वीर जब प्रधानमंत्री ने यहां पर सुपर हरक्यूलिस C-130J से वो यहां पर लैंड हुए और मंच की तरफ यहां से वो आगे बढ़ गए हैं। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री उनके साथ हैं। किन किन जिलों से होकर यह गुजर रहा है और उन जिलों पर इस एक्सप्रेसवे का असर क्या होगा, यह समझते हैं विशाल पांडे से। कार्यक्रम स्थल पर ही मौजूद है विशाल।
देखिए विशाल, क्योंकि लखनऊ से ये एक्सप्रेसवे शुरू हो रहा है, लखनऊ के बाद पहला ज़िला बाराबंकी, दूसरा ज़िला सुल्तानपुर, फिर अमेठी, अमेठी के बाद अयोध्या, अंबेडकर नगर, अंबेडकर नगर के बाद आजमगढ़, मऊ और फिर गाजीपुर। ये 9 ज़िलों से होकर एक्सप्रेसवे गुजरेगा। क्योंकि बहुत सारे लोगों के मन में यह भी सवाल है कि क्या यह एक्सप्रेसवे सीधे आगरा लखनऊ एक्सप्रेसवे से कनेक्ट है। फिलहाल ये कनेक्ट नहीं हुआ है सीधे, लेकिन आने वाले 4 से 6 महीने में एक रिंग रोड के माध्यम से ये आगरा लखनऊ एक्सप्रेसवे से कनेक्ट होगा। अभी जो लोग दिल्ली से यात्रा करेंगे वो नोएडा होते हुए आगरा, यमुना एक्सप्रेसवे से आगरा पहुंचेंगे, फिर आगरा से सीधे लखनऊ पहुंचते हैं और लखनऊ से अभी शहीद पथ का इस्तेमाल करना होगा इस एक्सप्रेसवे को पकड़ने के लिए, जो कि सुल्तानपुर रोड पर आकर यह शुरू होता है लगभग 6 किलोमीटर की दूरी पर। और इस एक्सप्रेसवे को सीधे गाजीपुर तक लेकर जाया गया है। 9 जिले हैं और ये 9 जिले तो है ही, इसके साथ ही साथ जो आसपास के कुछ और जिले हैं वो भी इससे प्रभावित होंगे, क्योंकि रायबरेली बहुत नज़दीक है, सटा हुआ जिला है, प्रयागराज बहुत नज़दीक है, प्रतापगढ़ बहुत नज़दीक है। इसके साथ ही साथ जो लोग अयोध्या के उस तरफ गोंडा या बस्ती जाते हैं वो भी इस हाईवे का इस्तेमाल कर सकते हैं। अंबेडकर नगर, टांडा की तरफ के लोग इस हाईवे का इस्तेमाल कर सकते हैं। आजमगढ़, मऊ तो ये एक्सप्रेसवे सीधे कनेक्ट कर रहा है। वाराणसी से जो लोग दिल्ली के लिए जाना चाहते हैं वो भी वाराणसी से 3 रूट है इसके, एक या तो आजमगढ़ से आकर इस हाईवे को पकड़ा जा सकता है, गाजीपुर से इस हाईवे को पकड़ा जा सकता है दिल्ली के लिए जाने के लिए, और इसके अलावा मऊ से भी इस एक्सप्रेसवे पर कट है। यानी वाराणसी से लगभग 60-60 किलोमीटर की दूरी पर ये 3 कट हैं जहां पर आप इस एक्सप्रेसवे को ले सकते हैं यात्रा करने के लिए। और अगर आप इसकी स्थिति को देखेंगे, क्योंकि मैं अभी यहां पर देख रहा हूं प्रधानमंत्री मोदी थोड़ी देर में पवेलियन में पहुंचने वाले हैं, जहां पर ये पूरा इसके बारे में बताया गया है, एक्सप्रेसवे के बारे में प्रधानमंत्री मोदी को जानकारी दी जाएगी कि किस तरह का ये पूरा प्रोजेक्ट रहा है, कितनी चुनौतियां आई थी, क्या पूरा बनकर तैयार हो चुका है। और अभी क्योंकि सर्विस लेन का काम बाकी है, अब मेन कैरिज वे पूरा बनकर तैयार हो चुका है इस purvanchal expressway का लखनऊ से गाजीपुर तक, लेकिन जो सर्विस लेन है दोनों तरफ उन पर अभी काम चल रहा है, जो बेसिक एमिनिटीज़ हैं उन पर भी अभी काम चल रहा है और इसीलिए इस एक्सप्रेसवे को ट्रायल रन के तौर पर खोला जाएगा और आने वाले दिनों में इस पर टोल टैक्स भी 1-2 महीने बाद लगाया जाएगा। लेकिन यहां पर अगर कुछ इस एक्सप्रेसवे की खासियत आपको बताएं तो यहां पर इलेक्ट्रिक वाहनों के लिए भी चार्जिंग की व्यवस्था की जाएगी। जहां जहां पुलिस चौकियां बनेंगी वहां वहां एक हेलीपैड भी बनाया जाएगा ताकि वहां पर हेलीकॉप्टर की लैंडिंग हो सके। इसके अलावा और साथ ही साथ सुरक्षा के लिए यहां पर जो सेना के रिटायर्ड लोग हैं, जो उत्तर प्रदेश पुलिस से रिटायर्ड लोग हैं, उन लोगों को इसमें रखा जा रहा है purvanchal expressway की सुरक्षा के लिए। राजेश पांडे जो एक आईपीएस ऑफिसर रहे हैं यूपी के, उनको सुरक्षा की जिम्मेदारी purvanchal expressway की दी गई है, क्योंकि यूपी का ये सबसे लंबा एक्सप्रेसवे है 341 किलोमीटर। इससे पहले आगरा लखनऊ एक्सप्रेसवे 302 किलोमीटर का था और उससे पहले यमुना एक्सप्रेसवे 165 किलोमीटर का था। विशाल, उत्तर प्रदेश के बारे में एक ये भी कहा जाता है कि एक्सप्रेसवे का कल्चर चलता है, जो भी सरकार में आता है वो ये जरूर चाहता है कि अपनी 5 साल की सरकार में एक एक्सप्रेसवे जरूर बना ले। उदाहरण के तौर पर जब मायावती की सरकार थी 2007 से 2012 तक, तो मायावती ने नोएडा से आगरा तक 165 किलोमीटर लंबा एक्सप्रेसवे बनाया। जब अखिलेश यादव की सरकार आई 2012 से 2017 तक, अखिलेश यादव ने आगरा से लखनऊ तक एक्सप्रेसवे बनाया जिसमें एयर स्ट्रिप भी मौजूद थी। योगी आदित्यनाथ सत्ता में आए तो इस purvanchal expressway पर काम शुरू कराया और अब ये purvanchal expressway 341 किलोमीटर लंबा बनकर तैयार है। यानी यूपी का जो मुख्यमंत्री बनता है उसकी एक कोशिश होती है कि एक लंबा एक्सप्रेसवे बनाया जाए ताकि एक मैसेज दिया जा सके।
विशाल, लेकिन जितने एक्सप्रेस वे आपने बताए उन मुख्यमंत्रियों को कोई राजनीतिक लाभ नहीं हो पाया। यह साबित करता है कि अकेले एक्सप्रेस वे से चुनाव नहीं जीते जा सकते, बाकी काम भी करने होंगे। और इस सरकार ने बार बार बाकी के इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट पर भी उतना ही ध्यान दिया।
देखिए विशाल, अगर उत्तर प्रदेश की राजनीति का पहलू आप समझेंगे तो विकास काम बहुत पीछे छूट जाते हैं जब चुनाव नजदीक आते हैं, और इस बात को बीजेपी और समाजवादी पार्टी दोनों ही पार्टियां इस वक्त बहुत अच्छी तरह से समझ रही हैं। लेकिन जो डेवलपमेंट के काम है उनको ज़रूर एक प्रोजेक्ट का चेहरा दिखाकर चुनाव में जाया जाता है। और अगर यूपी की मौजूदा सियासत हम देखें तो इस वक्त पूरी सियासत जातियों के इर्द गिर्द घूम रही है। अगड़ा, पिछड़ा, दलित, मुस्लिम अपने अपने वोट बैंक सबके हैं और उन वोट बैंक को साधने की कोशिश की जा रही है जातिगत आधार पर, क्योंकि यूपी की राजनीति का यह एक कड़वा सच है कि यहां पर आप चाहे जितना काम कर लीजिए, अगर जातिगत समीकरण आपके साथ नहीं है तो फिर सत्ता में आना थोड़ा मुश्किल हो जाता है।
जिस बात का आपने जिक्र किया कि जातियों पर फिर बहस छिड़ गई है चुनाव से पहले, कम से कम कुछ समय के लिए ही, कुछ घंटों और कुछ दिनों के लिए ही इस एक्सप्रेसवे की वजह से विकास की तरफ एक बार फिर से जो फोकस है वो मुड़ गया है।
और इस बात को बीजेपी भी समझ रही है और इस बात को सपा भी समझ रही है।
लोगों की चर्चा का विषय एक्सप्रेसवे और विकास हो गया जातियों से हटकर।
बिल्कुल विशाल, देखिए एक्सप्रेसवे चर्चा का विषय रहेगा और इसे बीजेपी एक अपने बड़े काम के तौर पर भी विधानसभा चुनाव में पेश करेगी, क्योंकि 341 किलोमीटर लंबा इस एक्सप्रेसवे से 9 जिले पूर्वांचल के कनेक्ट हो रहे हैं और 9 जिलों के साथ साथ पूर्वांचल के और जो आसपास के जिले हैं वहां के लोग भी इसका इस्तेमाल करेंगे। औद्योगिक गलियारे का निर्माण यहाँ पर हो सकता है, कई फैक्ट्रियां इनके किनारे लग सकती हैं और लोगों का समय बचेगा। तो एक ये बड़ा मुद्दा जरूर है क्योंकि पूर्वांचल इससे सीधा कनेक्ट हो रहा है और इसीलिए आप देखिए आज purvanchal expressway का उद्घाटन हो रहा है। कल अखिलेश यादव ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर इसे समाजवादी purvanchal expressway बताया। आज purvanchal expressway पर अखिलेश यादव के कई कार्यकर्ता साइकिल और माला फूल लेकर सांकेतिक उद्घाटन करते नजर आए। दरअसल इस एक्सप्रेसवे का महत्व दोनों ही पार्टियां समझ रही हैं कि एक गेम चेंजर साबित हो सकता है, इसलिए क्रेडिट वार भी दोनों पार्टियों के बीच चल रहा है और अपनी अपनी तरफ से दावे पेश किए जा रहे हैं। लेकिन ये purvanchal expressway अब पूरी तरह से बनकर तैयार है। पूर्वी यूपी की जनता को इसका फायदा जरूर मिलेगा। जो लोग लंबी यात्रा पर निकलते हैं और खास तौर पर जो मालवाहक वाहन है उनको बहुत कम समय लगेगा दिल्ली तक जाने में, या दिल्ली से आगे उन्हें कहीं और जाना है, या फिर पूर्वी यूपी से आगे उन्हें कहीं जाना है, चाहे वो बिहार की तरफ जाना हो या फिर अगर वाराणसी होकर बंगाल की तरफ निकलना हो, झारखंड की तरफ जाना हो, तो ये सारे चीज़ों के लिए purvanchal expressway एक बहुत बड़ा मील का पत्थर साबित होगा। सियासत को अगर इससे बिल्कुल अलग कर दें तो ये आम लोगों के लिए एक बहुत बड़ा तोहफा है, क्योंकि अगर एक्सप्रेसवे का कल्चर उत्तर प्रदेश में चलता रहा तो आने वाले कुछ सालों में, आने वाले 5 सालों में, 10 सालों में यूपी का कोई ऐसा जिला नहीं बचेगा जो एक्सप्रेसवे से कनेक्ट ना हो। क्योंकि अगर अभी आप देखिए नोएडा से आगरा एक एक्सप्रेसवे कनेक्ट है, आगरा से लखनऊ दूसरे एक्सप्रेसवे से कई जिले कनेक्ट हैं और लखनऊ से गाजीपुर तक कई जिले कनेक्ट हैं। दूसरी तरफ बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे का निर्माण कार्य चल रहा है जो कि झांसी से लेकर इटावा तक है। उससे बुंदेलखंड के कई जिले आपस में कनेक्ट हो रहे हैं जो कि आगरा लखनऊ एक्सप्रेसवे पर जाकर मिल जाएगा, जिसका काम चल रहा है। दूसरा एक जो एक्सप्रेसवे का शिलान्यास आने वाले दिनों में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मेरठ से कर सकते हैं, उस एक्सप्रेसवे का नाम है गंगा एक्सप्रेसवे, जो कि आपका मेरठ से शुरू होगा और प्रयागराज तक जाएगा। ये सबसे लंबा एक्सप्रेसवे बनेगा जब भी ये बनकर तैयार होगा। अब इसका शिलान्यास होना है, लगभग 550 किलोमीटर से ज्यादा इसकी योजना तैयार की गई है। मेरठ, हापुड़, अमरोहा, बदायूं, हरदोई जैसे जिलों से गुजरता हुआ, कानपुर, रायबरेली होता हुआ ये सीधे प्रयागराज पहुंचेगा। तो ये लगभग 595 किलोमीटर का लंबा एक्सप्रेसवे होगा।
Presenting Zee News app available on Google Play and App Store. Download it now.